अबूशन जैसी महेंगी वस्तूओं को चोरी से बचाने के लिए लोग इने बैंक लॉकर में रखते हैं लेकिन अब इन लॉकरों में सेंध लगने की गटनाएं पड़ रही है सुप्रीम कोट ने इसी तरह के मामले में 1 अगस 2022 को देश के सबसे बड़े सरकारी बैंक SBI के पेड़ित ग्रहक को 30 लाख रुपे का मुआफ़जा देने का आदेश दिया है ये मामला जहारखंड के बोकारो स्टील की ब्रांच से जुड़ा हुआ है गोपाल प्रसाद को बैंक से इस कानूनी लड़ाई को जीतने में पूरे 5 साल लग गए बैंक लोकर में चोरी होने से जुड़ी ये कोई पहली घटना नहीं है लोकर से समान गायब होने, लोकर काट कर चोरी होने, समान शतिकरस होने की खवरें आए दिन आती रहती है फॉरी तोर पर बैंक इस तरह की घटनाओं से पल्ला जाड़ लेता है गोपाल प्रसाद से भी यही कहा गया कि लोकर के अंदर रखे सामान की जिम्मेदारी बैंक की नहीं होती बैंक को ये भी पता नहीं होता कि इसमें क्या-क्या रखा है इस तरह के मामलों में जब बैंक जिम्मेदारी लेने से मना कर दीता है तो ग्राहक के पास कानूनी लड़ाई लड़ने का ही विकल पच्टा है लेकिन अब बैंक लॉकर से सामान गायब या शती ग्रस होने के मामले में अपनी जवाब देही से बच नहीं सकते इस बारे में सुप्रीम कोट के आदेश के बाद RBI ने नए नियम जारी किये है जो एक जन्मरी 2022 से लाकों है इन नियमों के मताबिक आग जनी, चोरी, भवन डहने या करमचारियों की धोका धड़ी के मामले में बैंकों को लॉकर के वार्षिक किराय के 100 गुना तक के नुकसा की भरपाई करनी होगी. RBI ने लॉकर मैनेजमेंट को लेकर सभी बैंकों के लिए निर्देश चारी किये हैं. नए निर्देश मौझूदा लॉकर और बैंकों के पास स्वस्थों की सेफ कस्टडी दोनों परलागू हैं. इसके बावजूद लॉकर से साबान चोरी की घटन की जिम्मेदारी लेने को तयार नहीं होते. नियाए प्रक्रिया महेंगी होने के कारण हर कोई व्यक्ति उपभूगता फॉरूम से लेकर सुप्रीम कोड तक कानूनी लड़ाई लडने की शमता नहीं रखता. आर्वियाई ने स्पश्ट किया है कि सभी बैंकों को अपने लॉकरों की पुक्ता सुरक्षा करनी चाहिए. इसके बावजूद लॉकर में से सामान गायब हो जाता है. पूर्बैंक अधिकारी एसके बंसल कहते हैं कि बैंक लॉकर का स्ट्रॉंग रूम आर्वियाई के दि लॉकर से चोरी की कुछ घटनाओं के बाद ये नहीं मान लेना चाहिए कि बैंक लॉकर सुरक्षित ही नहीं है. सुरेश बंसल कहते हैं कि आर्वियाई के नए दिशा निर्देश से बैंक सचेत होंगे. स्ट्रॉंग रूम की सुरक्षा को और मस्बूत करेंगे. आजकल बैंक हर जोखिम वाले कारे के लिए बीमा कराती हैं. लेकिन लॉकर के जोखिम को कवर करने की बीमा की प्रक्रियाश शुरू नहीं हो पाई है. पूर्फ बैंकर बंसल कहते हैं कि बैंक के पास लॉकर का मालिकान हक नहीं होता. किसी व्यक्ति के लॉकर में कितने कीम बैंक को इस बारे में कुछ पतन ही होता है जबकि बीमा का भुकतान एक निश्चत राशी तक के कवर के लिए कराया जाता है इसलिए बैंक अपने स्ट्रॉंग रूम में रखे लॉकर का बीमा नहीं करवा पाते जाहिर है बैंक लॉकर में रखा समान पूरी थरा सुरक्षित नहीं है लॉकर को नियमित अंतराल पर आपरेट करते रहें इसमें रखे जाने वाले गहनों के आवश्य कागजात समाल कर रखें अगर आपने नई ज्वेलरी खरीदी है तो उसके बिलको भी सुरक्षित रखें जिन लोगों की पुरानी ज्वेलरी है उन्हें प्रमानित ज्वेलरी शॉप से वैलुएशन करानी चाहिए इसके बाद ये ज्वेलरी को लॉकर में रखें वैलुएशन की रसीत को समाल कर अपने पास रख लें अगर आपके लॉकर को कोई शाती पहुंचती है तो ये कागजात आपको क्लेम दिलाने में उप्योगी साबित होंगे काली हो सकता है बैंक खाता कैसे देखिए मेरे साथ जाकते रहो सिर्फ मनी नाइन पर अभी डाउनलोड करें